हेलो एवरीवन, आज हम आप सभी के लिए UPSSSC PET exam के लिए जीएस का एक प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं, जिसमें सभी विषयों के मिक्स प्रश्न हैं। हम एक तरफ से देखते हैं पहला क्वेश्चन, किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में डिग्री लेते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चलाई? शांति घोष, सुनीति घोष, बीना दास, कल्पना दत्त। तो इसका आंसर है मित्रों सी, बीना दास। ओके, ये क्रांतिकारी महिला थी बंगाल की, इन्होंने गवर्नर पर गोली चला दी थी अपनी डिग्री लेते समय दीक्षांत समारोह में। अगला प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किस क्रांतिकारी का वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? ओके, तो ऑप्शन है कुंवर सिंह, तात्या टोपे, नाना साहेब, मंगल पांडे। तो रामचंद्र पांडुरंग जो नाम था वो तात्या टोपे का था। तात्या टोपे नाना साहब के सेनापति थे जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कानपुर से लड़े थे। और इनका और इनकी जो समाधि है तात्या टोपे की वो शिवपुरी में है, शिवपुरी मध्य प्रदेश। ये एक बार क्वेश्चन आ चुका है, शिवपुरी, ओके, शिवपुरी मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न चलते हैं हम लोग, 1907 के कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? 1907 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था सूरत में हुआ था, ओके, और इसका अध्यक्ष कौन था? रास बिहारी घोष। नरम दल गरम दल में यहीं पे झगड़ा हो गया था और रास बिहारी घोष को बनाया गया था अध्यक्ष। और गरम दल वाले गोपाल कृष्ण गोखले की जगह, मतलब इनको नहीं, बाल गंगाधर तिलक को बनाना चाहते थे, और जो नरम दल वाले उन्होंने रास बिहारी घोष को बना दिया था। अगला प्रश्न, आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों के लाल किले में चलने वाले मुकदमे में किसने वकालत की थी? आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था लाल किले में। तीन अ, कैप्टन थे जो सैनिक थे, गुरबख्श सिंह ढिल्लो, प्रेम सहगल और शहनवाज हुसैन, शहनवाज खान थे, सॉरी शहनवाज खान। इन तीन पर मुकदमा चला था, इनकी वकालत की थी तेज बहादुर सप्रू ने। अच्छा प्रश्न है, इसको याद रखें आप। अगला प्रश्न, मुस्लिम लीग द्वारा किस दिन सीधी कार्रवाई दिवस मनाया गया था? सीधे आप याद कर लें, मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस मनाया था 16 अगस्त 1946 को। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक किसकी है? बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक लाला लाजपत राय जी की है। इन्हें शेरे पंजाब कहा जाता था। लाला लाजपत राय जी का निधन 1928 में हुआ था, जब ये लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे तो इन पर लाठी से प्रहार किया गया, जिससे इनका बाद में निधन हो गया। अगला प्रश्न, कौन सा मिलान गलत है? एक तरफ दर्रा दिया है, एक तरफ राज्य दिया है मित्रों, तो आपको देखना कौन सा गलत है। नाथुला सिक्किम में सही है, सिक्किम में ही है। लिपुलेख उत्तराखंड में है, तो ये भी सही है। रोहतांग यहाँ पे कश्मीर दिया है, ये गलत है और यही हमारा आंसर है। पालघाट केरल सही है। रोहतांग कश्मीर में नहीं है, रोहतांग कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में, यही मिलान गलत है। अगला प्रश्न, अधिपादप पाए जाते हैं। अधिपादप को एपीफाइट्स कहते हैं। ये किस प्रकार के वृक्षों में, वनों में पाए जाते हैं? तो ये अधिपादप कैसे होते हैं? वो बहुत सारी काई, बेल, कुछ पौधे जो पेड़ों पे चिपके रहते हैं वो अधिपादप कहलाते हैं, एपीफाइट्स कहलाते हैं। ये भूमध्य रेखीय वनों में मिलते हैं। भूमध्य रेखा के आसपास जो वन पाए जाते हैं वो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन है, जहाँ पर रोज बारिश होती है, ठीक है, आर्द्रता वाले हैं और धरती पर सबसे ज़्यादा जैव विविधता इन्हीं वनों में है। ओके, इन्हीं में अधिपादप पाए जाते हैं। पेरू की राजधानी क्या है? अच्छा प्रश्न है, आपके पेट एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन। तो पेरू की राजधानी तो लीमा है। और पेरू कहाँ पे है? पेरू आपका दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है, यहाँ पर है। ओके, बाकी को भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ। सेंटियागो ये चिली की राजधानी है। चिली विश्व का सबसे लंबा देश, चिली दक्षिण अमेरिका का है। मोंटेवीडियो उरुग्वे का, उरुग्वे की राजधानी है, उरुग्वे की राजधानी है। और ब्राजीलिया ब्राजील की राजधानी है, ठीक। और पेरू की राजधानी लीमा है। ओके, अगला प्रश्न, मंगोलिया की मुद्रा कौन सी है? मंगोलिया एक मध्य एशिया का देश है जिसकी राजधानी उलान बटोर है और इसकी मुद्रा है तुगरिक, ठीक है, तुगरिक है। और मंगोलिया में दो कुबड़ वाले ऊँट पाए जाते हैं। मंगोलिया में फिर उधर चीन होते हुए लद्दाख तक दो कुबड़ वाले ऊँट पाए जाते हैं। ओके, अनुच्छेद 165 में किसका वर्णन है? स्टूडेंट्स, आपके पेट एग्जाम में अनुच्छेद से भी प्रश्न आते हैं, तो आप इसको समझ लें। अनुच्छेद 165 में राज्य महाधिवक्ता का वर्णन है, राज्य महाधिवक्ता का। ओके, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। बारहवां प्रश्न है, सिंधी भाषा को किस संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था? एक अच्छा प्रश्न है मित्रों। भारतीय संविधान में, मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थीं। कितनी? आठ अनुसूचियां थीं, बाद में बढ़ाई गई और आज वर्तमान में बारह बार अनुसूचियां हैं। आज वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं और आठवीं अनुसूची में भाषाएँ दी गई थीं और उस समय जो मूल संविधान में भाषाएँ दी गई थी वो चौदह थीं। पंद्रहवीं भाषा जो जोड़ी गई थी वो सिंधी थी। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा, ठीक है, आंसर आपका ये हुआ, सिंधी भाषा को इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा जोड़ी गई। ये पंद्रहवीं भाषा थी भारत की। अगला प्रश्न देखते हैं, बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ है? मित्रों, बिम्स्टेक एक दक्षिण दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिण एशिया के कुछ देशों का एक संगठन है, जिसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Cooperation. ये बनाया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसका मुख्यालय है ढाका, बांग्लादेश की राजधानी ढाका। भारत भी इसका एक सदस्य है। किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? ये एक अच्छा प्रश्न है। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको मानचित्र पर बहुत ज़्यादा समय देना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप आइडिया रखते हैं तो आपका सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये अरुणाचल प्रदेश है, फिर ये नागालैंड है, मणिपुर और नीचे मिजोरम है। तो अरुणाचल प्रदेश लगता है, ये इधर म्यांमार है, म्यांमार, म्यांमार, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये सब लगते हैं। और असम यहाँ पर है तो असम नहीं लगता है, तो कौन सा नहीं लगेगा? असम, ठीक है। इसका आंसर क्या हुआ? असम नहीं लगता है। ओके मित्रों, अगला प्रश्न, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? हमारे देश में लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, उनके जन्म दिवस पर 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। उन्हीं की याद में उनका एक स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात में बनाया गया है, ठीक है। पंचमढ़ी पर्यटक स्थल किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में, आप यहाँ पे ऐसे देख लें, मध्य प्रदेश में एक रेंज है, पर्वत श्रेणी है सतपुड़ा। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़ और उसी पर है पंचमढ़ी, ठीक है। तो पंचमढ़ी पर्यटक स्थल किस राज्य में पड़ेगा? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी पर्यटक स्थल है। ओके, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? ये एक अच्छा प्रश्न है, आसान प्रश्न है। डूरंड कप के बारे में आपने खूब सुना होगा। डूरंड कप का संबंध फुटबॉल से है। ओके, फुटबॉल से है। प्रश्न संख्या अठारह है, अच्छा प्रश्न है। विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग। आपको विटामिन, उनके रासायनिक नाम, उनके, उनसे होने वाले रोग और उनके स्रोत बहुत ज़रूरी हैं याद करना। विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग है बांझपन, ठीक है, बांझपन। अगला प्रश्न चलते हैं हम लोग।
पांचवी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? एक अच्छा प्रश्न है। पांचवी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? ऑप्शन आप देखिएगा, इनमें से आंसर होगा डीपी धर मॉडल। पांचवी पंचवर्षीय योजना थी डीपी धर मॉडल पर आधारित थी। ओके, अगला प्रश्न चलते हैं। नीति आयोग कब बना? योजना आयोग पहले था, उसके बाद जो एनडीए की गवर्नमेंट आई उसने योजना आयोग का नाम बदल दिया, थोड़े से चीज़ें और बदल दी और 1 जनवरी 2015 को उसका नाम नीति आयोग रख दिया। ठीक है, और वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? वो तो राष्ट्र प्रधानमंत्री होते हैं श्री नरेंद्र मोदी जी। यहाँ पर प्रश्न था उपाध्यक्ष। ठीक है, उपाध्यक्ष, वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी। ठीक है, वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी और नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी होते हैं जो अभी वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी हैं। अगला प्रश्न, मलेरिया के टीके की खोज किसने की थी? एक अच्छा प्रश्न है। मलेरिया के टीके की खोज रोनाल्ड रॉस ने की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। ठीक है, रोनाल्ड रॉस ने मलेरिया के टीके की खोज की थी। ऑक्स, ओजोन ऑक्सीजन के कितने परमाणु से बना है? एक अच्छा प्रश्न। ओजोन परत हमारे वायुमंडल में है, वो समताप मंडल में है। ओजोन हमें सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से बचाती है। तो ओजोन ऑक्सीजन के कितने परमाणुओं से बना है? तीन आइसोटोप। ऑक्सीजन के तीन आइसोटोप परमाणु से ओजोन गैस बनी है। ओके, ओजोन जो दिवस है मनाया जाता है 16 सितंबर को, आप याद रखें इसको। निम्न में से कौन सा वृक्ष सदाबहार वनों का नहीं है? भारतीय वन एक टॉपिक है आपके पेट में, उससे संबंधित एक प्रश्न डाला गया है, इसको आप याद रखें, समझ लें। कौन सा वृक्ष सदाबहार वनों का नहीं है? महोगनी सदाबहार का है, रोजवुड सदाबहार का है, आवनूश सदाबहार का है। आंसर है आपका चंदन। भारत में सबसे ज़्यादा चंदन किस राज्य में पाया जाता है? कर्नाटक में। चंदन उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती प्रकार का एक वृक्ष है। ठीक है, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती प्रकार का एक वृक्ष है। अगला प्रश्न, रिहंद किसकी सहायक नदी है? आपने रिहंद बांध का नाम बहुत सुना होगा, ये उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में है। बांध का नाम आपने जरूर सुना है, लेकिन क्या आप जानते हैं रिहंद जो नदी है किसकी सहायक नदी है? क्या वो गंगा की सहायक नदी है, वरुणा की सहायक नदी है, सोन की सहायक नदी है या नर्मदा की? तो इसका आंसर है सोन। सोन अमरकंटक से निकलती है, ठीक है, और मध्य प्रदेश होते हुए उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले से होते हुए बिहार जाकर के पटना के पास गंगा में मिल जाती है। तो रिहंद सहायक नदी है सोन की और सोन सहायक नदी है गंगा की। ओके, आप इसको याद रखें।
अगला प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, राष्ट्रीय केला अनुसंधान संस्थान कहाँ है? अनुसंधान संस्थान का भी आपके पास टॉपिक है पेट में। तो राष्ट्रीय केला अनुसंधान संस्थान त्रिची में है, त्रिची, और त्रिची है आपका तमिलनाडु में। ठीक है, अगला प्रश्न मित्रों, मोरक्को की राजधानी क्या है? मोरक्को एक अफ्रीका का, पश्चिम अफ्रीका का देश है। यहाँ पर ये मोरक्को, मोरक्को की राजधानी रबात है। ठीक है, रबात। मोरक्को से एक यात्री भारत आया था, उसका नाम था इब्न बतूता। 1333 में आया था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। उसने एक पुस्तक लिखी थी, उसका नाम है किताबुल रेहला, इसको भी आप याद रखें। ठीक है, बमाको जो राजधानी है वो अफ्रीका का एक देश है, माली उसकी राजधानी है। और त्रिपोली जो है वो लीबिया की राजधानी है। और बेरूत जो राजधानी है वो है आपकी लेबनान की राजधानी है। ठीक है, लेबनान एक एशिया का देश है। ओके, अगला प्रश्न, राष्ट्रपति भवन किस हिल यानी पहाड़ी पर बना है? ये प्रश्न अच्छा है, आप कहीं जानते होंगे, सुना है। राष्ट्रपति भवन किस हिल पर बना हुआ है? रायगढ़ पहाड़ी पर, राम सीना पहाड़ी पर, रायसीना पहाड़ी पर या राजसीना पहाड़ी पर? तो ये है रायसीना हिल्स पर। रायसीना हिल्स खूब नाम आपने सुना होगा। ये अरावली पहाड़ी का ही, अरावली रेंज का ही एक पार्ट माना जाता है। ओके, नेक्स्ट, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में किनके बीच हुआ? चौसा बिहार में पड़ता है। पंद्रह सौ उनतालीस में एक युद्ध हुआ है चौसा में, वो हुआ था हुमायूं और शेरशाह के बीच में। हुमायूं और शेरशाह के बीच में एक इम्पॉर्टेंट युद्ध था। अगला और अंतिम प्रश्न है, नेपाल और भारत के बीच किस नदी की सी, नदी के पास सीमा विवाद है? भारत और नेपाल के बीच में काली नदी के पास में उत्तराखंड में सीमा विवाद है। आप इसको यहाँ पे ऐसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर नेपाल और भारत के बीच में काली नदी यानी जिसे बाद में आगे आकर के शारदा कहते हैं, उसके बीच विवाद है। वहाँ पर तीन बिंदु हैं, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और काला पानी। ठीक है, तीन पॉइंट पे विवाद है। ओके मित्रों, thank you so much.